आत्मा तेरे पास आता, जगह नहीं मिलने से वापस चला जाता। क्या ये बात सच है कि पवित्र आत्मा आपके पास में आता फिर वापस चला जाता? क्यों चला जाता है? क्योंकि आप पाप करते हो। पवित्र आत्मा एक व्यक्ति के अंदर में है, उसका चिन्ह क्या है? जय मसीह। मैं आपको इस वीडियो में स्वागत करता हूं। सबसे पहला बात यहां में मैं आपको बताना चाहता हूं कि हर एक सच्चे मसीह के अंदर में पवित्र आत्मा है। वचन पढ़ेंगे, आइए हम रोमन चैप्टर 8 वर्स 9 को पढ़े। परंतु जब कि परमेश्वर का आत्मा तुम में बसता है तो तुम शारीरिक दशा में नहीं परंतु आत्मिक दशा में हो। यदि किसी में मसीह का आत्मा नहीं तो वो उसका जन नहीं। यहां में वचन बता रहा है, यदि एक व्यक्ति के अंदर में पवित्र आत्मा नहीं है तो वो प्रभु का भी नहीं है। फिर से वचन इफिशियन चैप्टर 1 वर्स 13 में कहता है कि पवित्र आत्मा जो हमें विश्वास करने के द्वारा मिला वो हमारे उद्धार का सील है, यानी कि हमारे उद्धार का, सल्वेशन का वो गारंटी है। अब यहां मैं आपको जो बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि सच्चे मसीही के अंदर में पवित्र आत्मा है और बिना पवित्र आत्मा के कोई भी मसीही नहीं, यानी कि कोई भी क्रिश्चियन नहीं। तो ये सच्चे मसीही लोग कौन होते हैं? सच्चे मसीही वे लोग हैं जिन्होंने प्रभु यीशु मसीह को विश्वास किया, उनके काम को विश्वास किया जो कलवरी क्रॉस में उन्होंने किया, जो पापियों के लिए जो जान दिया, सारा पाप का जो सजा जो अपने ऊपर लेके मृत्यु दंड को सह के, परमेश्वर का क्रोध को सह के, परमेश्वर का जजमेंट को सह के मर गए और 3 दिन बाद में जो जी उठे उस पर जो विश्वास करेगा और जो उनके कामों को विश्वास करके उन्हें अपना व्यक्तिगत उद्धारकर्ता मालिक प्रभु के रूप में जो स्वीकार करेगा और उनको जो अपना जीवन दे देगा, क्योंकि उनका न्याय हो चुका है, यानी कि उनके पापों का सजा उन्हें नहीं मिलेगा, पापों का क्षमा हो चुका है, उनका पास्ट, उनका प्रेजेंट, उनका फ्यूचर, सारा पाप का क्षमा हो चुका है, यानी कि न्याय हो गया। और ये न्याय के बाद में वे शुद्धिकरण में चले जाते, क्योंकि अभी भी वो ये फॉलन नेचर ये शरीर में है, तो इसीलिए उनका शुद्धिकरण होता है। पवित्र आत्मा और वचन से प्रभु कंटिन्यूअसली उन्हें शुद्ध करते जाते हैं और ये शुद्धिकरण तब तक चलता है कि जब तक वो महिमित नहीं हो जाते, यानी कि उनका मृत्यु सांस नहीं रुक जाते, तब तक ये शुद्धिकरण चलता है। इसीलिए वचन कहता है कि बिना पवित्र आत्मा के कोई भी प्रभु यीशु मसीह को प्रभु के स्वीकार नहीं कर सकता, वो पवित्र आत्मा का काम है। और फिर वचन 1 कोरिन्थियन चैप्टर 3 वर्स 16 में वचन साफ करता है कि हम सभी मसीही लोग पवित्र आत्मा का मंदिर है, यानी कि प्रभु का मंदिर, पवित्र आत्मा रहने का हमारा जो ड्वेलिंग, जो हम सभी है। सबसे पहले आप ये जानिए कि जो फॉर्मर स्टेट है, जहां पर वचन बताता है कि हम सभी मरे हुए हैं, यानी कि जब हमने प्रभु यीशु मसीह को नहीं पाया था, उस स्टेट को स्पिरिचुअल डेथ कहा गया है वचन में। आदम ने पाप किया और उसके वंश से जितने भी पैदा हुए, यानी कि इंसान, everyone is spiritually dead. वो डेथ को एलियनेशन फ्रॉम गॉड कहा गया है, यानी कि परमेश्वर से जो दूर है और जो परमेश्वर के बारे में सुनता नहीं है, परमेश्वर की खोज नहीं करता, because of the spiritual death. अब यहां पर उस एलियनेशन स्टेज से बाहर निकलने को, यानी कि वो स्पिरिचुअल डेथ कंडीशन से जो रिजरेक्ट होता है, यानी कि प्रभु से मिलने वाला वो कंडीशन को रीजनरेशन कहा गया है। और दूसरे शब्दों में बॉर्न अगेन, जो यूनानी भाषा जो न्यू टेस्टामेंट में इस्तेमाल किया गया है, पैलिंगेनेशिया कहा गया है, जिसका लिटरल मतलब होता है कि फिर से दोबारा जन्म लेना। ये सब जो है आपको जब प्रभु यीशु मसीह और निकोदेमस बातचीत कर रहे थे, वहां पर भी प्रभु यीशु मसीह इस्तेमाल करते, परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करने के लिए आपको दोबारा पैदा होना होगा। और फिर टाइटस चैप्टर 3 वर्स 5 में वचन यहाँ में इस प्रकार से कहता है, He saved us not because of our works done by us in righteousness, but according to his own mercy by the washing of regeneration and renewal of the Holy Spirit. तो यहाँ में जो रीजनरेशन का वर्क को बताया गया है वो पवित्र आत्मा द्वारा करता है, यानी कि बिना पवित्र आत्मा के सहायता से हम प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण नहीं कर सकते, प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार नहीं कर सकते। सो पवित्र आत्मा मदद करता है, पवित्र आत्मा ही वो कार्य को करता है जहां पर हम प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार करते हैं। तो ये सेविंग का जो प्रोसेस है, यानी कि बॉर्न अगेन, दोबारा प्रभु में जुड़ना, दोबारा प्रभु में पैदा होना, आत्मिक रूप से जन्म लेना, प्रभु के परिवार में एक बॉडी हो जाना, वो सारा काम जो है पवित्र आत्मा करता है, जिसको रीजनरेशन कहा गया, यानी कि दोबारा पैदा होना। क्योंकि पहला स्टेट में ऑलरेडी डेथ थे, spiritual death, alienation from God, लेकिन प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करने के द्वारा, प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार करने के द्वारा रीजनरेटिंग वर्क हमारे अंदर में होता है, यानी कि हम दोबारा आत्मिक रूप से पैदा हो जाते हैं। इससे क्या कंक्लूड कर रहे हैं हम कि पवित्र आत्मा हमें दे दिया गया, यानी कि जब हमने प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार करा, जब प्रभु यीशु मसीह को हमने एक्सेप्ट करा, पवित्र आत्मा उसी क्षण हमारे साथ रहने को आ गया। लेकिन वचन फिर से इफिशियंस चैप्टर 4 वर्स 30 में कहता है do not grieve Holy Spirit, यानी कि आपके अंदर में तो है। जिस प्रकार से चैप्टर 1 वर्स 3 इफिशियंस का कहता है कि पवित्र आत्मा में आप है, आपको सील करा गया है, ये बात कंफर्म है। फिर दूसरा बात हमें कह रहा है do not grieve Holy Spirit. इसका अर्थ होता है कि पवित्र आत्मा को आप विलाप करने मत दे। ग्रीविंग ऑफ the spirit कब होता है? जब आप स्पिरिट से फील्ड नहीं होते। जो same book chapter 5 verse 18 Ephesians का कहता है कि फील विद the spirit, जो कमांड है। अब यहां में दो बातें हैं, ड्वेलिंग ऑफ the spirit, जैसे आप 1 कोरिन्थियंस चैप्टर 3 वर्स 16 में भी आप देख सकते हो कि you are the temple of God, यानी कि Holy Spirit is given you, ये आपके अंदर में है। लेकिन to be filled with the Spirit, यानी कि पवित्र आत्मा से भरना, उसका अर्थ होता है पवित्र आत्मा को कंट्रोल देना, पवित्र आत्मा का गाइडेंस में सबमिट करना, उसका जो डायरेक्शन है, उसका जो विल है, उसको हम लोग सरेंडर करना। क्या सरेंडर करना? हमारा इच्छा, हमारा इमोशन, हमारा डिजायर सारा उसके प्रति सरेंडर करके चलना, उसे कहते हैं filling of the spirit, यानी कि पवित्र आत्मा को कंट्रोल देना। और जब ये नहीं करते तो वचन कह रहा है we grieve the Holy Spirit by sinning, क्योंकि जब हम पाप कर रहे हैं तो हम उनको सरेंडर नहीं कर रहे, that's a fact. तो अब ये दो अलग अलग चीजें हैं। फील होना यानी कि पवित्र आत्मा से भरना वो अलग चीज है, और पवित्र आत्मा हमारे अंदर में होना वो दो अलग अलग चीजें। पवित्र आत्मा हमारे अंदर में है, लेकिन जब हम पवित्र आत्मा से भरते हैं तो वो अपना काम करना शुरू होता है, और जब हम पवित्र आत्मा से भर जाते हैं तो वो फल देता है, वो हमें वरदान देता है, जो हम अगले वीडियो में बात करेंगे। तो ये सवाल का जो जवाब है, पवित्र आत्मा आता है जाता है, वो वचन के हिसाब से सही नहीं, क्योंकि पवित्र आत्मा दे दिया गया है। Once you receive, it's a seal for your salvation, it's a promise, it comes to dwell with you. जो टेम्पल आप Holy Spirit का है, वचन डिक्लेयर करता है, बिना पवित्र आत्मा के आप उन्हें अंगीकार भी नहीं कर सकते कि वो प्रभु है, आपका मालिक है कह के। सो पवित्र आत्मा आता है, वापस नहीं जाता, लेकिन आप ग्रीव करते हो जब आप सीन करते हो। तो अगले वीडियो में हम देखेंगे पवित्र आत्मा के वरदानों को और वो किस लिए दिया गया है और कौन कौन से है। धन्यवाद करता हूं इस वचन को देखने के लिए। यदि आपका कोई प्रश्न है या कोई सवाल है तो आप प्लीज कमेंट करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर भी करें। यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब करें। फेसबुक में देख रहे हैं तो फेसबुक में सपोर्ट करने के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद करता हूं इस वीडियो को देखने के लिए। God bless you.